नमस्कार दोस्तों तो आज हमारे कीचन में बहुती तेश्टी गाजर का हलवा बनने जा रहा है तो इसको बनाने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा तो मेरा वडियो एन तक देखिए रंजना सुइट कीचन में आपका स्वागत है तो चलिए श्टार्ट करते हैं तो देखि चलिए ने मिक्सर मं करके, इतना अच्छा बनता है तो आप चबभी भी कातब को बनाइं ऐसे खीच के बनाएं समय लगेगा तो चलिगा समय लगे लेकिन गाजर का हलवा बहुत अच्छा बनेगा तो देखि हम गी में अच्छे से उपर निचे उपर निचे हिलाएंगे और तब तक हिलाएंगे तब तक कि हमारा गाजर का कलर चेंज ना हो जाए जब गाजर का कलर चेंज होएगा तो बाद में हम इसमें दूर डालेंगे तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मु दोस्तो आज हम एक किलो गाजर का हलवा बनाने जा रहें तो इसमें आप विच-भीच में काम करते रहें médico गाजर का हलवा हिलाते रहें काम करते रहे हैं तो ऐसे घाजर का हलवा बनता है तो देखिए अबी हम पाव किलौ सक्क डाल रहे हैं गाजर के हलवे में तो जबी भी समय तो एक चौता ही हमें सक्क डालनी है क्योंकि फिर इस में बराबर वाला नुपाथ नहीं रहता है वह आता रहता तो उसमें वो सब रहता है, तो इसमें हम एक च्वता ही भाग सक्कर डालेंगे, तो ही हमारा मिठा एक दम बराबर बनेगा, नहीं तो बहुत जादा मिठा बन जाएगा, तो कोई खाना पाएगा, तो देखिए हमने सक्कर डाल दिये, तो सक्कर हलवे ने पूरे सक्कर को सोक तो अब हमने डाला हिला इलाइ में पाउड़र ढालके हम लोग धिमी आज पर हमारा गाजर का हलवा बंद रहा है तब तक हमोग दूसरा काम कर लेते तो एक चमस हमने गी लिया है और काजो और बादम को मैंने बीच में से काट लिया है देख सकते आप तो अभी हम उसको अच्छे से हिला लेंगे तो दोस्तो हल्का सा हमें काजो और बादम का कलर चेंज करना है और फिर हमें यह गी के साथ ऐसा कैसा काजर के हलवे में डालना है तो देखिए हलका color change हो चुका है तो हम गाजर के हलवे में डाल देंगे ये सब तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा दोस्तों क्योंकि हमने last में भी डाला है और पहले भी डाला है तो ये एक secret है तो आप जरूर बना के देखना और फिर बोलना कि हमारा गाजर का हलवा कैसा बना है तो अभी हमारा गाजर के हलवे में इतना भी पानी रहना नहीं चाहिए तो देखिए पूरा सब पानी गाजर के हलवे ने सोक लिया है